वैसे तो आप सब ब्रेड से बनी बहुत चीज़ें खाई होंगी, लेकिन आज जो हम बनाएँगे बहुत ही टेस्टी बनेगा और बहुत ही झटपट। तो चलिए बिना देर के स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो सबसे पहले यहाँ पर एक कढ़ाई लेना है और इसमें डेढ़ चम्मच सरसों का तेल ऐड करेंगे, आधा टीस्पून साबुत जीरा, आधा टीस्पून खड़ा धनिया, दो हरी मिर्च बारीक कटा हुआ, ढेर सारा कूटा हुआ लहसुन। अब इसे एक मिनट भूनना है। फिर इसमें हम गरम मसाला ऐड करेंगे, एक टीस्पून धनिया पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा टीस्पून धनिया पाउडर। इसे अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद यहाँ पर दो उबले हुए आलू इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और अच्छे से आलू मसाला बनकर तैयार हो गया है। अब इसे साइड में रखेंगे। अब हमें एक बाउल लेना है, दो मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज। अब इसमें दो चम्मच बेसन ऐड करेंगे और इसी के साथ में दो चम्मच हमें चावल का आटा भी ऐड करना है। अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, एक टीस्पून इसमें धनिया पाउडर ऐड करेंगे, एक टीस्पून इसमें गरम मसाला ऐड करेंगे, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे, बारीक कटा हुआ एक हरी मिर्च ऐड कर देंगे। अब हम इसमें पानी डालेंगे। पानी डालकर इससे हम घोल तैयार करेंगे। तो इसमें पानी आवश्यकता पड़ने पर ऐड कर देना है और पतला घोल तैयार करना है इस तरीके से। तो अब इसे हम साइड में रखते हैं। यहाँ पर हमें लेना है ब्रेड। तो इसमें मसाला जो आलू का बनाकर रखे हैं चारों तरफ से अच्छे से लगा देना है। तो इस तरीके से चारों तरफ से लगाकर तैयार कर दिए हैं। अब हम यहाँ पर चीज़ लिए हैं, इस तरीके से हमें कटिंग कर लेना है। तो ये बहुत ही अच्छे से कटिंग हो गया है। अब हम यहाँ पर ब्रेड इसके ऊपर लगा देते हैं और इस तरीके से हमें कटिंग कर लेना है। तो एक कटिंग हो गया है। अब यहाँ पर चीज़ इस तरीके से लगा देना है, फिर ऊपर से ब्रेड लगा देना है और इसी तरीके से दोनों पर ही चीज़ लगाकर ब्रेड लगा के तैयार कर लेना है। तो पूरी तरीके से ऐसे तैयार कर लेना है। और यहाँ पर जो बेसन और प्याज का घोल बनाए हैं, अब इसके ऊपर अच्छे से हमें कोटिंग कर लेना है। तो इसे हमें अच्छे से कोटिंग करके तैयार कर लिए। अब हम इसे प्लेट में रखते हैं। तो इसी प्रोसेस से सारे ब्रेड इस तरीके से तैयार कर लेना है पहले प्लेट में। फिर एक कढ़ाई लेना है, रिफाइंड तेल अच्छे से गरम कर लेना है। तेल अच्छे तरीके से प्री हीट गरम होना चाहिए और गरम तेल में इस तरीके से हमें फ्राई कर लेना है। तो इसे अब हम फ्राई होने देते हैं। चटनी के लिए टमाटर, लाल मिर्च, काजू लिए हैं और बीच-बीच में इस तरीके से हमें पकौड़ी देखते रहना है।
गैस का फ्लेम मीडियम करके ही फ्राई करना है। अब हम दूसरे तरफ इसे पलट लेते हैं। अब हम यहाँ पर पानी ले लेते हैं और जो यहाँ पर काजू, लाल मिर्च, टमाटर है इसे बॉयल होने देते हैं। तो जब तक ये बॉयल होगा दो से तीन मिनट लगेगा बॉयल होने में। और इधर इसे ब्रेड को भी देखते रहना है। तो ये ब्रेड भी अच्छे तरीके से फ्राई हो गया है। अब हम इसे अलग निकाल देते हैं प्लेट में। तो यहाँ पर जो चटनी है इसे मिक्सी के ग्राइंडर में अच्छे से पीस लेते हैं। तो यहाँ पर चटनी भी तैयार है, साथ ही गर्मा गर्म चीज़ वाला ब्रेड का पकौड़ा भी तैयार है। तो आप सब ब्रेड की बहुत सारी रेसिपी बनाए होंगे, बहुत सारी रेसिपी की पकौड़ी भी बनाए होंगे, बट एक बार इस तरीके से बनाइएगा, बहुत ही पसंद आएगा। यदि वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही में घंटी को दबाएं जिससे कि हमारा आने वाला वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे।